हेलो फ्रेंज में होंकीट एन वेलकम टू मैं चनल मिस्चर एट टॉक दोस्तों अगर आपके पास भी बोया बीवाई एंबन माइक है अपने भी पर्चेस किया है और आपको उसका सेट अप कैसे करना है वो पता नहीं तो सारा सेट अप में यहां पे कैसे करना है वो आपको सबसे पहले दोस्तों सबसे पहले आप मेरी चैनल को सबस्क्राइब कर लो वीडियो को लाइक जरू कर देना ताकि मेरे टेकनोलोजी के वीडियो आपको सबसे पहले मिले तो देखो सबसे पहले आपको जो माइक्रोफोन वाला इंपूट है आपके PC में या फिर कॉंप्यूटर में वहां पर आपको अपने बोया माइक का पिन इंसर्ट कर देना है इंसर्ट करने के बाद और माइक में आपको दो option मिलेगे यहां पर एक switch मिलेगा camera mode और smartphone mode तब को pc या फिर computer में laptop में यूज़ करना है तो आपको यहां पर camera mode पर on करना होगा तो ही यहां पर setting होगा वरना नहीं होगा यह करने के बाद हम अभी computer screen में अभी थोड़ी settings करनी है है तो हम वहाँ पर सैटिंस में जाते हैं तो दोस्तों यहां पर कष् opening में एक overlap आपको एक option दिखाई दे रहा है इसपीकर वाला तो यहां पर आपको किरेंक करना को settings टूंन में जाना है तो sound में जाना है यहां देखो अगर sound का option आपको यहाँ पे नहीं मिलता तो कोई बात नहीं मैं आपको दूसरी और से दिखाता हूँ start में जाना है control panel में जाना है और यहाँ पे sound वाला option आपको यहाँ पे मिल जाएगा यहां पर जाने के बाद आपको यहां पर recording में जाना है recording में यहां पर आपको देखना है कि आपने अगर और कोई devices insert किये हुए है तो वो सारे यहां पर आपको दिखाई देगे लेकिन आपको सिर्फ external mic ही on रखना है बाकी सब को आपको right click करके disable कर देना है तो सभी disable करने के बाद आपको कुछ settings यहां पर करने है तो यहां पर हमें microphone setup करना है तो यहां पर right click करना है right click करके config speech recognition पर click कर देना है ठीक है और यहां पर आपको हमें microphone setup करना है ठीक है तो हम microphone setup microphone पर click करेंगे और यहां पर हमें desktop microphone select करना है और next पर click कर देना है तो फिर यह वाली लाइन आपको पड़ लेनी है चीक है और जैसे पड़ लोगे तो यहाँ पर next का बटन आजेगा और उसके बाद फिर next करोगे तो आपका success हो जाएगा तो देखो मेरा success हो चुक है तो मैं यहाँ पर next पर click कर दूँगा और finish पर click कर दू तो यहाँ पर आपको external mic पर फिर से आपको right click करके प्रोपर्टी में जाना है ठीक है प्रोपर्टी में जाने के बाद आपको यहाँ पर कुछ और settings करने है यहाँ पर आपको listening में जाना है से लिसन में यहाँ पर अगर ईपका यह वाला जा अगर यहां पर डिक यहां हो के जाना है यहां को DVD Quality select करें कि यह आप डीवीडी quality बहुत ही अच्छी quality देता है ठीक है तो यह DVD quality मैंने आपकी क्लिक कर देना तो जो डोस्तों जैसे आपको एक सब सेटिंग हो जाएगा आपको यहां देखो ग्रीन वाला जो लाइन है और जब भी आप बूलोगे तो यह इंक्रीस हो रहा है ठीक है तो उसका मतलब है आपका माइक सेट अप हो चुका है और यह सब करने के बाद आपको लास्ट में यहाप एक कर देना है तो दोस्तों आपके बोया का माइक भी रेडी है यूज करने के लिए तो अभी आप यहाँ पे कुछ भी रेकॉड कर सकते हो अपना वोइस यहाँ पे आरा असानी से आप रेकॉड कर सकते हो दोस्तों मेरा वीडियो अच्छा लगा हो आपको तो लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब जरू करें थैंक्स फो वाचिंग